नमस्कार साथियों, हाल ही में चीन ने भारत में घुसपैठी करने की कोशिश की, लेकिन भारतीय सेना ने उसे मुंहतोड़ जवाब दिया और उसे वापस लौटने पर मजबूर कर दिया। लेकिन आप सोचते होंगे क्या चीन का सिर्फ भारत के साथ ही सीमा विवाद है? तो ऐसा नहीं है, भारत के अलावा भी उसके कई सीमा विवाद हैं। चीन के चौदह पड़ोसी देश हैं स्थलीय रूप से, लेकिन एक रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन जो सो तेईस देश के इलाकों को अपना क्षेत्र मानता है, वो अपना अधिकार चाहता है। मतलब चौदह तो उसके स्थलीय सीमा से जुड़ा हुआ देश है, इसके साथ ही उनका जो जो सीमा विवाद है वो तेईस देशों के साथ है। ये कैसे हो सकता है? क्योंकि ऐसे मतलब जैसे हो गया स्थल रूप से, फिर समुद्री रूप से, ये सभी बातों पर आज चर्चा करेंगे। हम ये भी चर्चा करने वाले हैं कि किन देशों के जो है सो कितने जमीन को हड़पा है, भारत की जमीन को कितना हड़पा है, इन सभी चीज़ों पर आज हम डिटेल में चर्चा करेंगे। बने रहिए वीडियो के अंत तक, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, अगर स्थलीय रूप से बात किया जाए तो सीमा चौदह देशों से जुड़ता है, जिनमें पहला देश आता है म्यांमार, भूटान, इसके बाद नेपाल, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, रूस, मंगोलिया, इसके बाद उत्तर Korea, Vietnam, Laos, Kazakhstan, Tajikistan और किर्गिस्तान। ये चौदह देश हैं जो सीमा उनसे जुड़ता है। ऐसे भी जो इतने देशों से तो सीमा जुड़ता है। रूस और कनाडा के बाद, रूस क्षेत्रफल के आधार पर देखा जाए तो रूस और कनाडा के बाद तीसरे स्थान पर जो है सो चीन आता है, जिनका कुल एरिया सत्तानवे लाख छः हजार नौ सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर का है। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि उनका 43% जमीन वो किसी दूसरे देश से कब्जा किया हुआ है। ऐसा कहा जाता है कि किसी भी देश का क्षेत्रफल नहीं बढ़ सकता, देश का सिर्फ जनसंख्या बढ़ सकता है, वहाँ का डेवलपमेंट बढ़ सकता है, अदर हर कुछ बढ़ सकता है, पर कभी भी देश का क्षेत्रफल नहीं बढ़ सकता। लेकिन जब चीन जैसा देश हो तो क्षेत्रफल भी बढ़ता है, ये मुमकिन है, लेकिन तब जब चीन जैसा देश हो तब, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि देश तो वैसा है, जो जगह है वह है, जब तक आप कब्जा नहीं करेंगे तब तक क्षेत्रफल नहीं बढ़ सकता। लेकिन चीन ने इसे प्रूफ गलत कर दिया कि नहीं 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 बढ़ सकता है। बात करें जो चीन है तो इतने देशों के साथ है, लेकिन हम आज सिर्फ बात करेंगे भारत पर। अभी फिलहाल भारत पर कर लेते हैं, फिर हम दूसरे देशों पर आएंगे कि किस देश का कितना जमीन कब्जा हुआ है। मार्च जो 11 मार्च 2020 को लोकसभा में उस समय के विदेश मंत्री, जो विदेश राज्य मंत्री थे मुरलीधरन जी, उन्होंने कहा था कि जो लद्दाख वाले क्षेत्र हैं उन पर अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर जो है वो चीन के कब्जा में चला गया है। आपको याद होगा कि उन्नीस सौ बासठ के बाद से, अगर उन्नीस सौ बासठ में जो है सो चीन ने भारत पर हमला किया और वहाँ से जो लद्दाख वाला क्षेत्र है उसमें अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर पर जो है सो चीन ने कब्जा कर लिया है। इसके बाद पाकिस्तान के बारे में आप जानते होंगे, pok जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उस पर भी पाकिस्तान ने अवैध रूप से कब्जा किया और उसके बाद उन्होंने क्या किया, उसमें से जो pok वाले क्षेत्र है उनमें क्या किया, पाँच हजार एक सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र जो है सो चीन को दान में दे दिया। मतलब कोई समझौता हुआ होगा फिर उसे दे दिया। अब पाकिस्तान का हमें समझ नहीं आता यार, उनका एक खुद का जमीन नहीं था, उन्होंने अवैध कब्जा किया और अवैध कब्जा में उन्होंने चीन को दान दे रहा है। देख रहे हैं नौटंकी उनका, और चीन का तो देख ही रहे हैं।
इतना ही नहीं, अगर टोटल सिर्फ लद्दाख का जोड़ दें तो लद्दाख में टोटल हो जाता है और तैंतालीस हजार एक सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र सिर्फ लद्दाख में चीन ने कब्जा कर रखा है। और चीन जो है सो एक दावा और करता है अरुणाचल प्रदेश को लेकर। वो कह रहा है कि अरुणाचल प्रदेश का जो क्षेत्र है नब्बे हजार स्क्वायर किलोमीटर पर भी चीन दावा करता है। अभी तो भारतीय सेना के कब्जा में है, लेकिन चीन इस पर बार बार दावा करता है कि जो नब्बे हजार स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र है वो चीन का है। अब इस पर हम बाद में बात करेंगे कि दक्षिण जो है अरुणाचल प्रदेश के बारे में हम बाद में बात करेंगे। पहले हम लद्दाख वाले क्षेत्र में रहते हैं ताकि आप अच्छे समझ पाए कि मतलब उसको थोड़ा तुलना करते हैं किसी और देश से वो कितना बड़ा क्षेत्र है। आपको हम जैसे कि बोला कि तीन फोर्टी थ्री यानी तैंतालीस हजार एक सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र पर चीन ने कब्जा कर लिया है। अब ये क्षेत्र कितना बड़ा होता है आप इससे अंदाजा लगा लीजिए। स्विट्जरलैंड का जो एरिया है, स्विट्जरलैंड, उनका इकतालीस हजार दो सौ पचासी स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र होता है पूरा स्विट्जरलैंड। और जो चीन ने हमारा क्षेत्र कब्जा किया है वो है तैंतालीस हजार एक सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र। मतलब हम ये कह सकते हैं कि चीन ने भारत में एक स्विट्जरलैंड जितना जमीन कब्जा करके रखा है। यह है चीन का विस्तारवादी नीति। उनकी विस्तारवादी नीति हम और बताएंगे। दक्षिण चीन के बारे में आप सब लोग जानते हो, दक्षिणी चीन सागर जो चाइना के नीचे में पड़ता है। ये दक्षिण चीन सागर के जो इस क्षेत्रफल की बात की जाए तो 25 लाख स्क्वायर किलोमीटर में वो फैला होता है। और ये दो देशों के में सॉरी मेन रूप से बात किया जाए तो इंडोनेशिया और वियतनाम के बीच में आ जाता है। लेकिन अगर मतलब उससे सीमा जो जुड़ाव रखता है वह सात देश रखता है। पहला इंडोनेशिया, चीन, फिलीपींस, वियतनाम, मलेशिया, ताइवान और ब्रुनेई। ये सात देश हैं जो दक्षिणी चीन सागर से जुड़ाव रखता है और उनमें सबका हक है, तो होना भी चाहिए। इसमें जो है सात देश में सिर्फ इंडोनेशिया को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी देश जो छह देश बच जाता है वो उस पर दावा करता है थोड़ा थोड़ा हिस्सा के लेकर। यहाँ तक भी सही है। लेकिन चीन कहता है नहीं, चीन कहता है कि ये पूरा का पूरा क्षेत्र मेरा है, मतलब समझ रहे हैं, ये पूरा पूरा क्षेत्र मेरा है। और साथ ही उन्होंने क्या किया, कृत्रिम रूप से वहाँ पे टापू बना लिया है, एयरक्राफ्ट को लॉन्च मतलब रखने उखने का सभी जगह उन्होंने कृत्रिम रूप से बना लिया है। यह है चीन का विस्तारवादी नीति। हमने जैसे अभी बात की है कि पूरा भारत के बारे में कि भारत का कितना क्षेत्र है उन्होंने कब्जा किया है, तैंतालीस हज़ार एक सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र भी कब्जा कर लिया है। इसके बाद नब्बे हज़ार स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र पर जो है सभी दावा करता है। क्या सिर्फ भारत के साथ ही ऐसा है? तो भारत के साथ ऐसा नहीं है, और देश है। अभी जो हम बताएं इंडोनेशिया, चीन, फिलीपींस जो है, चीन का जो Indonesia, Philippines, Vietnam, Malaysia, Brunei, Vietnam, उन सभी के तो जलीय क्षेत्र के आधार पर झगड़ा लड़ता है। ये सब सीमा विवाद सिर्फ जल के आधार पर है। भारत के अलावा जितने भी देश चौदह बचते हैं उनके साथ स्थलीय सीमा विवाद है।
चीन जो है सो लगभग 43% जमीन कब्जा किया हुआ है। इनमें से जितने भी क्षेत्र पर कब्जा किया है जिन जिन देशों के बारे में, तो चलिए उन क्षेत्रों को हम मैप पर जाकर समझते हैं कि किन क्षेत्रों को कितना कब्जा किया है। पहला है तुर्किस्तान। चीन ने पूर्वी तुर्किस्तान पर उन्नीस सौ उनचास में कब्जा किया था। चीन इसे शिनजियांग प्रांत बताता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसका कुल एरिया ईरान जितने बड़े देश के बराबर है। मतलब जितना बड़ा ईरान है उतना ही बड़ा तुर्किस्तान है, जिन पर चीन ने कब्जा कर लिया है। यहाँ की जो कुल आबादी में 45% यानी 45% उइगर मुस्लिम है, जबकि 40% हान चीनी है। दूसरा है तिब्बत। 23 मई 1950 को चीन के हजारों सैनिकों ने तिब्बत पर हमला कर दिया और उस पर कब्जा कर लिया। इसका कुल एरिया की बात की जाए तो दक्षिण अफ्रीका जैसे देश जितना बड़ा है तिब्बत। यहाँ की जो आबादी है 78% बौद्ध है। तीसरा है इनर मंगोलिया। दूसरे विश्व युद्ध के बाद चीन ने इनर मंगोलिया पर कब्जा कर लिया था। एरिया के हिसाब से इनर मंगोलिया चीन का तीसरा सबसे बड़ा सब डिवीजन है। इसका क्षेत्रफल कोलंबिया जितने बड़े देश के बराबर है। चौथा है हांगकांग। हांगकांग पहले चीन का ही था, लेकिन 1842 में ब्रिटिशों के साथ हुए युद्ध में चीन को इससे गंवाना पड़ा। इसके बाद ब्रिटेन के कब्जा में चला गया हांगकांग। उन्नीस सौ संतानवे में ब्रिटेन ने चीन को हांगकांग लौटा दिया, लेकिन इसके साथ वन कंट्री टू सिस्टम का समझौता भी हुआ, जिसके तहत जो है सो चीन हांगकांग को अगले 50 साल तक राजनीतिक तौर पर आज़ादी देने के लिए राजी हुआ। हांगकांग के लोगों को विशेष अधिकार मिले हैं जो चीन के लोगों को नहीं है। और पांचवा है मकाओ, जो कि एरिया के हिसाब से 115 वर्ग किलोमीटर में फैला है। चीन ने इससे भी कब्जा कर लिया। तो ये था चीन का विस्तारवादी नीति। हम उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा और आज के लिए इतना ही रखते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।